लक्षमन जी जैपूर से हमारे साथ स्वागत है आपका जी बताईए आप मैं जैपूर से गोलगा हूँ मेरे मेरे कफ़वा और खांची गले में खरांच रहता है और एसे दिशी ज्यादा रहती है चीक जो दिखिए विकनस्का लिख लीजे पैन है आपके पास तो साथ साथ जो हमारे किचन में होते है साथ सौंट जीरा अजवाई जींजे सौ सो गराम लीजे और इसमें डेर सो गराम गौन्द मौरिंगा गौन्द मौरिंगा इसे सेजन का गौन्द भी कहते है और सेजन को ड्रम स्टिक कहते है जो बड़ी सी आपने देखा होगा लोग खाते है एक सबजी जो लंबी सी भिंडी कहलाती है सेजन उसे कहते है मौरिंगा इंग्लिश में कहते है मौरिंगा का गौ आता है गम तो वो डेट सो ग्राम इसे मिला ज़िए पाउडर बनाई है और एक चम्मस सुभा एक चम्मस शाम यानि तीन चार ग्राम आपको खाना है जिस दिन से शुरू करेंगे उस दिन से आपको फाइदा शुरू होना मुम्किन है नेक्स कॉलर है महींद्र जी अलीगर से हमारे साथ वागत है आपका महींद्र जी अलो प्रश्न कीजिए अधार नमस्कार जी आदाब जी तो मुझे जो है मेरे वाइट पैर में हिस से लेकर के बिड़ली पत्र दर्व है जन्वरी से ठीक है मेरे जो है मुझे सुहर की भी प्रोड़म है तो मैं क्या करूँ मेरे हिप्स से लेकर के पिंड़ली तक दर्व है जन्वरी के है पर बताईए आपके घर में वैस्टन ट्वालेट है घर में वैस्टन ट्वालेट है ऐसा कुर्सी वाला है कुर्सी वाला है लेकिन मुझे ता बीमारी ऐसी है कि आपको वेस्टर्ण टॉयलेट पर अपनी ज़रुत पूरी करनी चाहिए जहां आपके दर्द है हिप में जमीन के टॉयलेट में बैटने से बहाँ पर यदि जोर पड़ता है हमें पता नहीं चलता और आप जिसम में हलके होंगे इस वज़े से आपको पता चलता है आप सबसे पहले तो ये जरूरी कि आपको उस पर जाना है फारीग होने के लिए दूसरा एक इलाज में बताता हूं एक गौन्द आता है गौन्द सिया सिया काले को कहते है काला गौन्द भी कहते है और गौन्द सिया भी कहते है एक रो मैटेरियल है अच्छा खासा म मटर की बराबर थोड़ी बड़ी या छोटी लेकिन इतनी रहनी चाहिए चने या मटर की बराबर सुबा नाश्ते के बाद बगेर चर्वी के दूस से खाईए और एक रात तो खाने के बाद बगेर चर्वी के दूस से खाईए ये 100 ग्राम गौन खतम होने से पहले आपका फा तो इसकी पहचान कैसे होगी कि यह गॉंसिया सही है तो देखी यह बड़ा बड़ा होता है जी और सिया मतलब यह ब्राउन सा होता है इसको सिया कहते है लेकिन ब्राउन कलर का होता है सिया इमाइल ब्राउन सा जायके में कड़वा बहुत होता है ठीक है मैंने अपनी लाइफ में इस्ती कड़वी दवा नहीं देखी. मत मिसमझतें नीम कड़वा है, करेला कड़वा है. लेकिन उसकी कड़वा हट इसके आहाम में कुछ भी नहीं. निम के पत्ते ऐसी खा जाता हूं, कोई बात नहीं, करेला भी यह खा जाता हूं, अपने घर में सब्जी बनवाता हूं, कडवी वाली बनाना, कुछ लोग उसको कड़वा कम कर देते, तो मैं कहता हूं, कडवी वाली बनाओ, लेकिन इसकी कड़वा हट, अगर आपने एक नहीं होता, महंगा इसे कहते हैं, लेकिन ये ऐसे, दस बारा रुपे रोज की खुराक पड़ती है, मतलब दो बार आप खुराक खाएंगे, तो दस या बारा रुपे रोज का खरचा है, तो दस बार रुपे तो कोई भी डॉक्टर इससे ज़्यादा, पचास रुपे तो तो ये 100 ग्राम खतम होते होते, बेस्तर मरीज ठीक हो जाते हैं, तो इसे इस्तिमाल करें, और वजर नहीं उठाएं, वेस्टर ट्वालेट का इस्तिमाल करें, हमारे जिसन को सप्लाई करता है, उसे लीवर कहते हैं, लीवर एक बहुत कीमती शेह है, जिसका हम अक्सर ख्या पाइटिक दवाईयां, बहुत तेज किसम के पेनकिलर खाते हैं, तो उसका असर दो चीजों पर बेहत ज्यादा होता है, किड्नी और लीवर, लीवर हर उस बुखार के बाद जिसमें हमें ठंड लगती है, सर्दी लगती है, दान्त बजने लगते हैं सर्दी से, जैसे मलेर मलेरिया, मलेरिया की दवा हम खाते हैं या किसी और तेज बुखार की, तो लीवर को बहुत तकलिफ उठाने पड़ते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी जहरीली दवा है, जिसको उबालने और च्छानने में हमारा लीवर खुद मतासिर हो जाता है, इंप्रेस हो जाता है, ये जहर को आगे नहीं जाने देता है, चाहिए ये खुद इंप्रेस हो जाए, इसकी ये खुबी है कि आप और हम जो भी खाते हैं, जहरीला, गंदा या गंदगी जिसे पेट में चली जाए, तो ये उसको उबाल च्छान कर आगे जाने देता है, जब तक वो से पाक नहीं कर देता जहर से हमारी बोडी को सप्लाई नी करता, वरना आदमी जिन्दगी नहीं जी सकता, तो लिवर का जरूर खयार लगना चाहिए, अब रीज जी है, उत्रेकंट से हमारे साथ, स्वागत है आपका, हलो, हलो, हाँ, नमस्कार जी, जी, नमस्कार, जी, आदा, जी, मैं अब री ये ना मेरे को जनना था ना भाइव के बारे में, बताई, बटाई, बोडी बेट बहुत ज़्यादा गेन होता जा रहा है, छी करिक रिगार्डिंग मेरे को पूछना था, उनकी एज कितनी है, आपकी पत्नी की, जी, मैं नमस्कार, जी, आदा, एज बताई, मैं मैं अब ल ठीक है, उनका बोडी बेट जो है, वो बढ़ता जा रहा है, 2009 में उनका बोडी बेट सा 70 केजी, ठीक है, एज बता दीजे, एज अभी 30 येर्स को कम्प्रीट नहीं हुआ, 29 कम्प्रीट हुआ है, उच्छे दिखे, बहुत कम उम्र है, और हमारे गावों में मिसाल दी जाती के मुटापा और बुढ़ापा, एक सी चीजे, ये बात उनको बताईए मेरी तरफ से, और उनके खाने में, जो सबजी सालन घर में, जो भी आप खाते हैं, इतनी सारी अद्रक रोजाना, इतना सारा लहसन डाला करें, हम अक्सर कंजूसी में इतनी सा लहसन, इतनी सी अद्र डालते हैं, जीरा भी खूब डालें, और वेजी टेबल ओयल का इस्तमाल करें, एक दिन में पांच बार गरम पानी पीएं, और इसके लिए दवाएं भी बहुत हैं, लेकिन एक घंटा पैदल चलें, तो दवा की भी ज़रूत नहीं पड़ेगी, और घरेली नुस्खों में एक चमच धनिया और आधा चमच जीरा, डेड़ गिलास पानी में उबालें, और इतना उबालें कि आधा रह जाएं, ये एक बार रोजाना जरूर पिलाएं, और अगर इसको अच्छा करना है तो एक चुटकी खाने का सोड़ा इसमें मिला दें, ये आप उप्चार करेंग दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है आपका ये इस्टान हो गई ठीक, चा देखे, ज़्यादा तर लोगों को मल्टी विटामिन्स की कमी से मुँ में च्छाले होते हैं तो मल्टी विटामिन्स का कैप्सूल लेना शुरू करें, कोई भी पैथी का लें, अच्छा क्वालिटी का होना चाहिए और एक गिराम रोजाना आपको लेना है, गौंद आता है, मौरिंगा का, मौरिंगा का गौंद एक गिराम रोजाना पानी में मिलाकर पिलिया करें, आदा गिराम सुबह, आदा गिराम शाम, गौंद मौरिंगा तो आपको फायदा मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है हमारे साथ राम अवतार जी स्वागत है आपका अला मुश्कास जी अदा आप पहले टी-वी का वॉल्यूम कम कर दीजे इड, समय यहां पर कम होता है बहुत सारे कॉलर्डग funds होते हैं लाइन में तो टीवी का वॉल्यूम कम करके बात कीजिए जल्दी से बताइए किया जाना चाहते हैं मेरे मेडम भूग ने लग दिया है तीन-चार साल में बड़ी परिस्थानी अब लिकल दोनों टाइम भूग ने लग तो एज बताईए मेरी एज है सिट्टी सिट्टी पार लगा लो था ठीक है तो देखिए मैं एक ऐसा नस्खा आपको बताने जा रहा हूँ जो आज से या कल शुरू करेंगे तो आप आज से नहीं तो कल से फाइदा शुरू होना शुरू हो जाएगा लेकिन वो लिख लीजए आप कलम हो आपके पास पैन हो तो लिख लीजए कभी याद नहीं रहे देखिए सौट लीजए सौ गिराम सौट अद्रक के पाउडर को सौट कहते है सौट सौ गिराम जीरा सौ गिराम अजवाई सौ गिराम सौफ सौ गिराम और सौ गिराम गौन आता है मौरिंगा का मौरिंगा का गौन इसे सैजन का गौन भी कहते है मुश्किल से मिलता है और नकली भी मिल जाता है तो असली लेन इन सब को पाउडर बना लीजे घर में कोई भी चीज पिसी भी मतला ना सब रौ मेटिरियल लेना गौन, मौरिंगा भी और धनिया अनिया सब रौ मेटिरियल लेके पाउडर बना लीजे और एक चमच तीन-चार ग्राम सुबा एक चमच तीन चार गिराम रात को सोते हुए सुबह नहार बूल ले तो बहुत अच्छा है गरम पानी से ले जिस दिन से आप शुरू करेंगे उसी दिन से फाइदा शुरू हो जाएगा फॉरण यह उसका मजबूर कर देता है लीवर को के भूख लगा के लीवर को चाल को जो सुस्ट पड़ जाती है उसको तेज कर देता है हज़हज को तेज कर देता है ऐसी डिटी को खतम कर देता लेज–क बपस्ली को तोड़ देता है और आपको फॉरण फाइदा शूरू ह हो जाता है क्योंकि एक एक बात आप लोगों को यहाँ पर अगर हकीम साहब जी बता रहे हैं तो आपको वो वैसे ही फॉलो करनी है कितने ग्राम आपको क्या कुछ लेना है कैसे आप लोगों को पानी का सेवन करना है कैसे आप लोगों को गरम पानी पीना है यह जितनी भी बाते आप लोगों को यहां पर बताये जा रही है एक एक बात आप लोग नोट डाउन कर लीजे तो आप वीडियो क्लिप बना के भी एक बड़ दुबारा से सुन सकते हैं कि क्या कुछ उपचार आप लोगों को हकीम सहाब यहां पर बता रही है और करके देख को फिर से आप लोगों को यहां पर बताना चाहूंगी जब बात आती है अतिया हर्प्स की तो आप सभी जानते हैं यह एक ब्रैंडिट कंपनी है 500 से भी ज्यादा फ्रेंचाइजी देश भर में है फोन उठाना है नमर्स पर कॉल करना है जो आप लोगों के सामने आपकी ट जी मैं राज़तान से भोग रहा हूँ तो क्या है छोटा बच्छा है दस एक साल का उनके आंखों में हैलर्जी है चीक है दस साल का है ना जी दस साल का है उनके आंखों में हैलर्जी है तो मैंने उनको दिखा दिया हो फिटल में तो डॉक्टरों ने बोला कि यह बारा साल क होगा तब तक ऐसे ही रहे गार उसके बाद में रड़ी हो जाएगा ठीक है जदी कि एक नस्खा में बताता हूं आपको बड़ा कीमती है और ये सब के लिए उस बच्चे के लिए भी है और उन सब के लिए है जिनको भी वबाई मर्ज हो जाते हैं जैसे अलर्जी आंक से पान होना ये मौसम बदला है बरसाथ और बरसाथ के बाद के मामला आखों की बीमारी है आई फ्लू हो जाता है ऐसे लोगों के लिए लिए एक जड़ी बुटी है जिसको कहते है मुंडी बुटी मुंडी बुटी बहुत सस्ती आती है मिरका तर पांच-दस रुपे की इतनी सार के लिए काफी तो मुंडी बुटी आप लीए और दो पीस रात को पानी में डालके जो होता ना सकोरा कच्छी बिटी का जो हुता है उसमें डाल के रह दीजिए और सुबह को इसको अबा लिए पानी को एक गिलास पानी को इतना उबा लिए कि आधा रह जाए पानी रोज यह पानी आधा गिलास इस बच्चे को पिलाईए बहुत जल्द इस बच्चे का ठीक होना मुम्किन है तो बहुत जल्दी आपका बेटा ठीक हो जाएगा तो दर्श को देखिए ना सिर्फ आपका बेटा आपका पूरा परिवार तंदरुस्त हो सकता है एक निरोगी काया पा सकता है देखिए दर्श को पहला सुक तो निरोगी काया है और दुनिया का सबसे बड़ा दुख है वो नहीं है अब जुडिये दर्श को देशी नुस्कों से जुडिये फिर देखिएगा एक चमतकार ही आप लोगों को देखने को मिलेगा लेकिन सयम रखना होगा थोड़ा सा इंतजार आप लोगों को जरूर करना होगा फोन उठाए नमबर्स पे कॉल कीजिए जो आप लोगों सामने लगतार दिखाये जा रही है